Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। A very good morning everyone. तो आप लोगों ने बढ़िया संडे की छुट्टी बना ली है, है ना? तो आ जाइए वापस आप लोग पढ़ाई पे लग जाइए। आप लोगों को पता है डेली सुबह 10 बजे railway group D science के लिए मैं आप लोगों को मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करवा रहा हूं और आप लोगों को इस क्लास की PDF science magnet app से मिल जाएगी। जब आप लोग science magnet app download करोगे तो ये जो यूट्यूब क्लासेज वाला सेक्शन है इसमें आप लोगों को PDF मिल जाएगी क्लास के बाद में। और साथ में यही नहीं, आप लोगों को इन्फोग्राफिक्स मिलती है, डेली क्विजेस मिलती है, जिसके माध्यम से आप लोगों का ज्ञान का लेवल और बढ़ता रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। चलो गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करें क्लास। चलिए तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है। आप लोगों से पूछा जा रहा है कैनिस ल्यूपस किसका वैज्ञानिक नाम है। आप लोगों को पता है कोई भी जीव होता है, चाहे वो जंतु हो चाहे वो आप लोगों का पादप हो, सभी का कोई ना कोई साइंटिफिक नेम यानी वैज्ञानिक नेम होता है। तो आप लोगों को बताना है भैया ये कैनिस ल्यूपस किसका है। चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं। अब आप लोगों को ध्यान रखना है क्वेश्चन इस बार के railway एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा गया था। तो कैनिस ल्यूपस होता है वॉल्फ यानी भेड़िए का। देखो आप लोग अगर वॉल्फ का सर्च करोगे नेट पे तो आ रहा है ना कैनिस ल्यूपस, तो correct answer option number D हो जाएगा। बाकी के तीन के भी मैं आप लोगों को बताता हूं। कैट का होता है फेलिस कैटस, ये भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है। आप लोगों का रेड फॉक्स का हो जाएगा वेल्पेस वेल्पियस, और डॉग का हो जाएगा कैनिस लूपस फैमिलरिस, है ना। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। एटलीस्ट दोस्तों कैट का भी कई बार पूछा जा चुका है, C H S L, C G L में इतनी बार पूछा जा चुका है। तो कैट का और वॉल्फ का तो आप लोगों को ध्यान रखना ही रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा दूध में खटास पैदा करता है। अब क्वेश्चन तो ये बहुत सिंपल है, लेकिन इसके बाद में जो इसमें मैं क्वेश्चन ऐड करने वाला हूं वो इंपॉर्टेंट है, वो आप लोगों को बताना है। बताओ क्वेश्चन इसका तो सिंपल सा हो जाएगा, दूध में खटास पैदा कौन करता है। तो दूध को जब आप लोग काफी समय के लिए खुले में रख दोगे तो दूध में जो एक कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है जिसका नाम क्या है, लैक्टोज, ठीक है। तो जब आप लोग दूध को खुले में रखोगे तो कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो इस लैक्टोज को किस में कन्वर्ट कर देते हैं, लैक्टिक एसिड में, जिसकी वजह से दूध आप लोगों का खट्टा हो जाता है। आप तो सिंपली मुझे ये बताइए कि जो ये लैक्टिक एसिड होता है इसका फॉर्मूला बताइए, या सिंपली आप लोग अगर मुझे इतना भी बता देंगे ना कि लैक्टिक एसिड में कितने कार्बन पाए जाते हैं, तो ये भी मेरे लिए एनफ होगा, क्योंकि ये इतनी बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
जैसे इस बार भी आप लोगों को पता है railway एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा गया था पायरुविक एसिड यानी पायरुविक अम्ल में कितने कार्बन पाए जाते हैं। तो भैया जब पायरुविक अम्ल का पूछा जा चुका तो लैक्टिक एसिड का तो आप लोगों को ध्यान नहीं रखना है। तो देखिए दोस्तों जो आप लोगों का लैक्टिक एसिड होता है इसका फॉर्मूला होता है C three H six O three, यानी सिंपली इसमें कार्बन की संख्या कितनी है, तीन है। एस्कॉर्बिक एसिड जिसे आप लोगों को पता ना विटामिन सी का साइंटिफिक नेम एस्कॉर्बिक एसिड है, इसको एक नाम से और जाना जाता है, एग्जाम में कंफ्यूज मत हो जाना। अगर आप लोगों से पूछा जाए हेक्सयूरेनिक एसिड किसका दूसरा नाम है, तो विटामिन सी का साइंटिफिक नेम जो एस्कॉर्बिक एसिड है इसी का ही दूसरा नेम क्या है, हेक्सयूरोनिक एसिड है। और ये आप लोगों का कितने कार्बन वाला एसिड है, छह कार्बन वाला। ठीक है दोस्तों, चलिए इसका आंसर बताइए। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत नहीं है, कॉमर्शियल सोर्स नहीं है। देखिए आप लोगों को पता है एनर्जी के लिए हम लोग अलग-अलग चीजों पर डिपेंडेंट रहते हैं, यानी सोर्स ऑफ एनर्जी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। तो कुछ सोर्सेज होते हैं जिनको आप लोग कॉमर्शियल सोर्स बोलेंगे, है ना, मतलब जिन जिनके लिए आप लोगों को पैसा देना पड़े, सिंपली बात है। तो पेट्रोल ऐसा तो नहीं कि भाई बारिश हुई पेट्रोल आ गया, आप लोगों को इसके लिए पैसा देना पड़ेगा। और कुछ सोर्स ऐसे होते हैं जिनके लिए आप लोगों को पैसा देने की जरूरत नहीं है। वो अलग बात है भैया लोग कुछ पैसे मांग सकते हैं उससे, लेकिन आप लोगों को फ्री में मिल जाएगा। जैसे काऊ का डंग होता है, आप लोगों को पता है जब आप लोग उसको जलाओगे तो उससे आप लोगों को एनर्जी मिलेगी ना। कहीं पर भैया पेड़ टूट टूट के गिर गया तो उस लकड़ी को अगर आप लोग जलाओगे तो उससे एनर्जी मिलेगी। तो सेम चीज़ है दोस्तों, जो फायर फूड है ये आप लोगों का एक कॉमर्शियल सोर्स नहीं है। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जबकि ये तीन आप लोगों के कॉमर्शियल सोर्स है, वाणिज्यिक स्रोत है। चलिए आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आप लोगों को मैं बता दूं कुछ और एग्जांपल नॉन कॉमर्शियल फ्यूल के, जैसे मैंने आप लोगों को बताया काऊ डंग, एग्रीकल्चर का जो भी वेस्ट होता है, फ्यूल वुड जो है ना, लकड़ी मान लो कहीं पे गिर गई तो उसको आप जलाओगे एनर्जी मिलेगी, यानी वो एनर्जी का सोर्स है, बट वो कैसा सोर्स है आप लोगों का नॉन कॉमर्शियल सोर्स है। जबकि जिनके लिए आप लोगों को पैसा देना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी, नेचुरल या आप लोगों का नेचुरल गैस, पेट्रोल हो गया, कोल हो गया, ये सारे के सारे आप लोगों के कॉमर्शियल सोर्स यानी वाणिज्यिक स्रोत होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए इसका आंसर बताइए। निम्न में से क्या एक फंगल रोग है? फंगल रोग का मतलब क्या है? कवक जनित रोग। कवक जनित रोग आप लोग किसको बोलते हैं? ऐसे रोग जो आप लोगों को फंगस यानी कवक से हो। जल्दी से बताइए। सर आठ रुपए किलो है लकड़ी। बिल्कुल मैं आपको यही तो बोल रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि आप लोगों को जो नॉन कॉमर्शियल जो सोर्स है वो ऐसे भी आपको कोई भी फ्री में बांट रहा है। जैसे आप हम अपने मान लो अपने घर में गाय काऊ है, तो जो काऊ का जो वेस्ट निकलता है, जिससे आप लोग मान लीजिए क्या बोलते हैं उसको, छाना बोलते हैं ना, उपला छाना जो भी, तो यार कई जगह आप लोगों को फ्री में भी दे सकते हो आप, और हो सकता है आप लोग उसके लिए पैसे ले लो कि नहीं मैं तो दो रुपये लूंगा एक उपले के, एक छाने के, जो भी मतलब राजस्थान में तो उसको छाने बोलते हैं, समझ गए ना किसकी, जब वो जो गाय का जो गोबर होता है उससे छाप के वो बनाया जाता है ना, दीवारों पे छापे जाते हैं, फिर जिसको आप लोग जलाओगे तो उसका इस्तेमाल होता है खाना बनाने में।
चलिए, तो निम्न में से क्या एक फंगल रोग है? आप लोगों को मैं बता दूं डर्मोटाइटिस, या आप लोग इसको बोलेंगे डर्मेटाइटिस, जिसको हम लोग एक नाम से और जानते हैं, इसको हम लोग मतलब स्किन इन्फ्लेमेशन या स्किन इरिटेशन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इस बीमारी के तहत आप लोगों की स्किन में इन्फेक्शन होता है, कुछ रैशेस पड़ते हैं। तो ये जो डिजीज है आप लोगों की एक फंगल डिजीज है, फंगस से होने वाला रोग है। Correct answer option number A हो जाएगा। आप लोग जानते हैं कोलेरा जो डिजीज होती है इसका दूसरा नाम हैंसेन डिजीज है और यह एक बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए दोस्तों, बताओ। सर बीपीएससी का बैच स्टार्ट करिए, बिल्कुल करेंगे, सब करेंगे, टेंशन ना लीजिए आप लोग। बताइए क्वेश्चन में आप लोगों को क्या बोला जा रहा है। आप लोगों से सिंपल सी एक छोटी सी बात बोली जा रही है, निम्नलिखित में से किस यौगिक में सबसे मजबूत, सबसे स्ट्रांग आप लोगों को हाइड्रोजन बॉन्ड मिलेगा, बताइए, बताओ। सर एनटीपीसी सीबीटी वन और Railway Group D के पीवाईक्यू की सीरीज स्टार्ट करिए। बिल्कुल दोस्तों, जैसे आपको पता है शाम को चार बजे मैंने उस दिन railway एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछे गए Science के क्वेश्चन करवाए थे, तो उसी को मैं कंटिन्यू करूंगा शाम को चार बजे। और हो सकता है दोस्तों कल से मैं आप लोगों को यहाँ पर Railway Group D के भी मैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा दूं शिफ्ट वाइज, है ना, तो वो मुझे ध्यान है आप लोगों को, आप उसकी टेंशन ना लीजिए, ठीक है। चलिए बताइए इसका आंसर, कौन किस यौगिक में सबसे मजबूत हाइड्रोजन बॉन्ड है। अब दोस्तों सबसे पहले आप लोग समझिए हाइड्रोजन बॉन्ड होता क्या है। ये आप लोगों के दो अणुओं के मध्य आप लोगों का बॉन्ड है, ये है ना, दो अणुओं के मध्य, दो अणुओं के मध्य यानी बिटवीन टू मॉलिक्यूल्स। इसको आप लोग और क्या बोल सकते हो, बिटवीन टू मॉलिक्यूल्स। तो आप लोग मुझे एक छोटी सी चीज बताइए कि इस बॉन्ड को मैं इंटरमॉलिक्यूल बोलूंगा या इंट्रामॉलिक्यूल बोलूंगा? इंट्रामॉलिक्यूलर बॉन्ड आप लोग किसको बोलते हो, मॉलिक्यूल के अंदर यानी एटम एटम के बीच में जो बॉन्ड होता है उसको इंट्रामॉलिक्यूल बोलोगे, जबकि इंटरमॉलिक्यूल बॉन्ड आप लोग किसको बोलोगे, इंटरमॉलिक्यूल, जो दो मॉलिक्यूल के बीच में जो बॉन्ड हो, दो अणुओं के बीच में जो बंध हो। अब इसका एक छोटा सा एग्जांपल बताते हैं, जैसे हम लोग बात करते हैं एच एफ, ठीक है, या एच सी एल की बात कर लेते हैं। दोस्तों आप मुझे बताइए एच सी एल ये पूरा का पूरा एक मॉलिक्यूल है। मॉलिक्यूल किसको बोलते हो, एटम एटम मिलके जो बनते हैं उसको मॉलिक्यूल बोलते हैं। तो एच सी एल को मैं एक मॉलिक्यूल अणु बोलूंगा क्योंकि हाइड्रोजन एक एटम है, क्लोरीन भी एक एटम है, यहां पर एटम एटम जुड़े हुए हैं तो इसको आप लोग मॉलिक्यूल यानी क्या बोलेंगे, अणु बोलेंगे। दोस्तों क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं इन दोनों के बीच का जो बॉन्ड होगा वो कौन सा बॉन्ड होगा?
वो एक कोवेलेंट बॉन्ड होगा यानी सहसंयोजक बंध होगा या आयनिक बंध होगा? तो आप लोग सिंपल सी बात जानते हैं, हाइड्रोजन एक अधातु है, क्लोरीन भी एक अधातु है, और अधातु अधातु के बीच का जो बंध होता है वो कौन सा होता है? कोवेलेंट बॉन्ड होता है, जिसे आप लोग हिंदी में सहसंयोजक बंध बोलते हैं। अब आप लोग मुझे एक चीज और बताइए कि जो सहसंयोजक बंध होता है वो कैसे बनता है? आप लोग बोलेंगे सर वह इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग यानी इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से बनता है। कहानी क्लियर है क्या? तो आप मुझे बताइए यहां पर एक सिंगल बॉन्ड है या डबल बॉन्ड? सर यहां पर एक सिंगल बॉन्ड है, इसका मतलब क्या है, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का और एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन का आपस में शेयर हुए हैं, आपस में बीच में बॉन्ड बना है। कहानी क्लियर है? बिल्कुल सर, ये कहानी बिल्कुल क्लियर है। दोस्तों आप मुझे बताइए इन दोनों में से शक्तिशाली कौन है? हाइड्रोजन ज्यादा शक्तिशाली है क्लोरीन? मतलब किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है? आप लोग बोलेंगे सर क्लोरीन की है। तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा होने की वजह से इस बॉन्ड के जो दो इलेक्ट्रॉन है ये क्लोरीन अपने आप अपनी तरफ थोड़ी सी खींच के रखेगा, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। तो इस पे चिन्नू सा चिन्नू सा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और इससे इलेक्ट्रॉन दूर जा रहे हैं तो इस पे चिन्नू सा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। समझ गए क्या? सेम चीज दोस्तों यहां पर भी होगी, कोई दूसरा मॉलिक्यूल होगा HCl का, वहां पर भी यह होगा, इस पे चिन्नू सा पॉजिटिव चार्ज, इस पे चिन्नू सा नेगेटिव चार्ज। अब आप मुझे बताइए क्या पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज आपस में एक दूसरे को आकर्षित करेंगे क्या? किसी बल से आकर्षित करेंगे क्या? बिल्कुल। तो ये नेगेटिव और इस पॉजिटिव के बीच में एक जो बॉन्ड बनेगा, एक जो अट्रैक्शन फोर्स होगा, इसे ही आप लोग क्या बोलेंगे? हाइड्रोजन बॉन्ड बोलेंगे। दोस्तों कहानी क्लियर है क्या? प्लीज बताइए। हाइड्रोजन बॉन्ड बोलेंगे। अब क्वेश्चन ये आता है सर हाइड्रोजन बॉन्ड ज्यादा शक्तिशाली कब होगा? आपको पता है पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज आपस में एक दूसरे को आकर्षित करता है, लेकिन जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा और जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज होगा, इनके बीच में लगने वाला आकर्षण उतना ही ज्यादा होगा। तो अगर क्लोरीन की जगह यहां पर फ्लोरीन होता है ना, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी विद्युत ऋणात्मकता सबसे ज्यादा है, तो ये इलेक्ट्रॉन को बहुत ज्यादा अपने पास में खींचता, तो इसके पास में ज्यादा नेगेटिव चार्ज आता, इस पे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आता। तो अगर कोई दूसरा मॉलिक्यूल होता तो वहां पर भी ज्यादा पॉजिटिव चार्ज, यहां पर नेगेटिव चार्ज, तो इनके बीच में आकर्षण ज्यादा होता। तो सबसे ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्ड आप लोगों को, सबसे स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड आप लोगों को किसमें मिलेगा? ऑप्शन नंबर सी में मिलेगा। दोस्तों समझ गए बात को? जल्दी से बताइए, क्या बात है, बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया, ग्रेट यार, बहुत बढ़िया। ठीक है, चले आगे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आराम से आप लोग देखिए, आंसर बताइए।
आप लोगों से बोला जा रहा है जो वाटर गैस है ये किसका मिक्सचर है? तो सिंपल सी बात है, आप लोग सभी जानते हैं वाटर गैस किसको बोलते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस के मिक्सचर को वाटर गैस बोला जाता है। बट क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में यह भी पूछा जा सकता है कि वाटर गैस किससे बनती है। ये कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का मिक्सचर बनाने के लिए यानी वाटर गैस बनाने के लिए आप लोग क्या करेंगे, तो सिंपली आप लोग देखो यहां पर देखो, जब आप लोग कार्बन मोनोऑक्साइड की अभिक्रिया, ठीक है, आ, समझो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, क्वेश्चन में आप लोगों से ये पूछा जाता है कई बार कि ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है इसकी आप लोग वाटर से यानी स्टीम से अभिक्रिया करवाओगे तो इससे क्या मिलता है, तो इससे आप लोगों को हाइड्रोजन गैस मिलती है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब देखो यहां पर फायदा क्या हुआ, देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है, एक जहरीली गैस है, पॉइजनस गैस है। तो अगर आप लोगों को इसको कार्बन डाइऑक्साइड गैस में बदलना है तो इसके लिए सिंपली आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, स्टीम वाष्प ऐड करनी पड़ेगी, पानी नहीं ऐड करना। देखो गैसेस अवस्था में ध्यान रखिएगा इसका। चलिए इसका आंसर बताइए। आप लोगों से क्या बोला जा रहा है, आनुवांशिकता की मूल इकाई क्या है, what is the basic unit of heredity. देखिए सिंपल सी आप लोग एक बात समझिए दोस्तों, हेरिडिटी आप लोगों का क्या होता है, आप लोगों को पता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आती है, कुछ विशेषताएं आती है और इसी चीज को हम लोग हेरिडिटी यानी आनुवांशिकता बोलते हैं। तो आप मुझे एक छोटी सी बात ये भी बताइए क्या कि ये जो आप लोगों की हेरिडिटी होगी, हेरिडिटी जिसे आप लोग हिंदी में आनुवांशिकता बोलते हैं, तो कोई ना कोई तो चीज होगी ना जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में आ रही होगी, जिसकी वजह से कैरेक्टर्स के ट्रांसफर होंगे। तो जो चीज आ रही है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, जीन। इसीलिए यूनिट ऑफ हेरिडिटी यानी आनुवांशिकता की जो इकाई होगी वो क्या हो जाएगी, जीन हो जाएगी। अगर मैं आप लोगों से पूछा जाए एग्जाम में जीन किससे मिलकर बने होते हैं, तो जीन डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन के बने होते हैं। समझ गए बात को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, क्या बात है यार, सभी के आंसर आ रहे हैं। सोना, वेद, राजेश, कुसुम, निखिल, राहुल, आलोक, वेद, ठीक है। और दोस्तों आज शाम को चार बजे जो एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछे गए Science के क्वेश्चन थे मैं वो करवाऊंगा, इस बात का आप लोग ध्यान रखिए, ठीक है। सर आपकी अभी कोई बुक है क्या? नहीं दोस्तों कोई बुक नहीं है अभी। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा निम्नलिखित में से कौन सा है? तो जो हमारा ह्यूमन ब्रेन होता है उसके, उसको आप लोग टोटली तीन पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हो। एक होता है फोर ब्रेन जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं अग्र मस्तिष्क, एक होता है मिड ब्रेन जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं मध्य मस्तिष्क, और एक होता है हिंड ब्रेन जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं पश्चिम मस्तिष्क। समझ में आ गया?
तो मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा कौन है? तो अगर इन तीनों में कंपैरिजन करेंगे तो सबसे बड़ा आप लोगों का ये है, दूसरे नंबर पे ये है, तीसरे नंबर पर ये है, बट ऑप्शन में ये तो था ही नहीं। तो आप लोग ध्यान रखिए जो ये फोर ब्रेन सबसे बड़ा जो पार्ट है ना, इसके भी आप लोगों के तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से? एक होता है आप लोगों का सेरेब्रम, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं प्रे मस्तिष्क, समझ में आ गया। एक होता है आप लोगों का थैलेमस, थैलेमस, समझ में आ गई बात को, जिसे हिंदी में भी थैलेमस बोला जाता है। एक होता है हाइपोथैलेमस। तो इनमें से भी दोस्तों सबसे बड़ा कौन सा है? सेरेब्रम है, प्रमस्तिष्क है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एक चीज आप लोग और ध्यान रखिए, अगर आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाए सेरेब्रम का काम क्या होता है, तो जो हमारी मेमोरी, जो हमारी याददाश्त, जो कंट्रोल होती है वो इसी के द्वारा होती है। जो हमारी इंटेलिजेंसी, बुद्धिमत्ता, जैसे बोलते हैं ना कोई व्यक्ति ज्यादा इंटेलिजेंट है, कोई व्यक्ति कम है, तो वो सेम आप लोगों का चीज किस पर डिपेंड करती है, मतलब किस किसके द्वारा कंट्रोल होती है, सेरेब्रम के द्वारा कंट्रोल होता है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, तो जो ब्रेन्स होते हैं वो तीन टाइप के, fore brain, mid brain, hind brain. एक चीज आप लोग और यहां पर ध्यान रखेंगे, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है फोर ब्रेन का दूसरा नाम क्या है, तो दूसरा नाम हो जाएगा प्रोसेंसेफेलॉन, है ना। आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना, आप लोगों से पूछा जाए प्रोसेंसेफेलॉन क्या है, आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, पता नहीं यार क्या है प्रोसेंसेफेलॉन। मिड ब्रेन का दूसरा नाम क्या है, मेसेनसेफेलॉन है, ठीक है। और हिंड ब्रेन का दूसरा नाम क्या है, रोम्बेनसेफेलॉन है। अब देखो ये आप लोगों का जो पूरा का पूरा ब्रेन था, है ना, इसको अगर आप लोग साइड से देखोगे तो ये वाला पार्ट हो जाएगा फोर ब्रेन, ये वाला, इसके बीच में है आपका मिड ब्रेन जो आप लोग ब्लू कलर से देख पा रहे हो, और ये जो पर्पल कलर में आप लोग देख पा रहे हो वो क्या है, आप लोगों का हिंड ब्रेन है। फोर ब्रेन के तीन पार्ट मैंने बता दिया, एक आप लोगों का थैलेमस हो जाएगा, है ना, जैसे ये वाला पार्ट आप लोगों का जो रेड सा देख रहे हो ये आप लोगों का थैलेमस है, एक आपका हाइपोथैलेमस हो जाएगा और एक आप लोगों का सेरेब्रम, जिसे आप लोग प्रमस्तिष्क बोलते हो। इसके भी अलग अलग पार्ट होते हैं सेरेब्रम के, occipital lobe, temporal lobe, parietal lobe, frontal lobe. समझ गए बात को? चलो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। चलिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से बताइए। आप लोगों से बोला जा रहा है मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद तत्व कौन सा है? तो हमारे शरीर यानी हमारी बॉडी में, मतलब आप लोग क्या क्या खाते हो सबसे ज्यादा? सर मैं कार्बोहाइड्रेट वाली चीज ज्यादा खाता हूं, ऑब्वियसली बात है क्योंकि बहुत जरूरी है, एनर्जी आपको इससे मिलेगी। सर मैं प्रोटीन वाली चीज भी खाता हूं, सर मैं फैट भी खाता हूं। अब आप लोग बोलेंगे कि सर मैं तो खाता ही नहीं हूं प्रोटीन वाली चीज। अरे आप लोग जो भी मतलब रोटी भी खा रहे हो ना, उसमें भी कुछ मात्रा में प्रोटीन तो होता ही है, दूध पी रहे हो उसमें भी प्रोटीन होता है। प्रोटीन का मतलब वो नहीं है कि सीधे आप लोग रोज मिल्क शेक पी रहे हैं, है ना, आप लोग रोज जिम जा रहे हैं, जिम में जो शेक मिलते हैं वो ले रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। आप जो नॉर्मल फूड भी खा रहे हो ना उसमें भी आप लोगों को प्रोटीन मिलेगा, फैट मिलेगा। जैसे भाई सब्जी खा रहे हो, सब्जी में तेल होता ही नहीं होता, तो तेल में फैट होता ही नहीं होता। आप लोग दूध खा रहे हो, दही खा रहे हो, उसमें फैट होता ही नहीं होता। तो कार्बोहाइड्रेट कौन सी तीन चीजों से मिलकर बना होता है? Carbon, hydrogen, oxygen.
फैट किन चीजों से मिलकर बना होता है? Carbon, hydrogen, oxygen. प्रोटीन किन चीजों से मिलकर बना होता है? Carbon, hydrogen, oxygen. तो हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा मात्रा किसकी होगी? और कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की होगी, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट से भी ये मिल रहे हैं, प्रोटीन से भी मिल रहे हैं, फैट से भी मिल रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज ध्यान रखिए, ऑक्सीजन आप लोगों का और किसी सोर्स से भी मिल रहा है क्या? आप लोग जब सांस ले रहे हैं तो यार उससे जो एयर में ऑक्सीजन है वो भी तो अंदर जा रही है। तो सबसे ज्यादा मात्रा में आप लोगों का कौन सा होगा? ऑक्सीजन होगा, देन आपका कार्बन, देन आपका हाइड्रोजन, ठीक है। अ, दोस्तों pro-, protein carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो ये आप लोग का सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन कितना? 65% होता है, कार्बन आपका 18.5%, हाइड्रोजन आपका 9.5%, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बताइए, बताइए, बहुत बढ़िया दोस्तों। क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है डैश में कार्बोनिल समूह नहीं होते हैं। चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, बताइए। देखिए दोस्तों, कार्बोनिल समूह या कार्बोनिल ग्रुप आप लोग किसको बोलते हैं? अगर कहीं पर आप लोगों को कार्बन और ऑक्सीजन दिख रहा है जिनके बीच में डबल बॉन्ड है, अगर इस कार्बन से आप लोगों का कुछ जुड़ा हुआ है, अगर इस कार्बन से कुछ जुड़ा हुआ है, तो इसे ही आप लोग बोलते हैं कार्बोनिल ग्रुप। तो कार्बोनिल ग्रुप पहचानने का सही तरीका क्या है? कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होना। क्लियर है क्या? इस कार्बन से कुछ जुड़ा होना, कुछ भी हो सकता है, वो हाइड्रोजन भी हो सकता है, कुछ और कार्बन भी हो सकता है। सेम चीज क्या है, इस कार्बन से कुछ जुड़ा होना, वो कुछ भी हो सकता है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों एल्डिहाइड की सबसे पहले बात करते हैं। एल्डिहाइड क्या होता है? जिसमें सी एच ओ जुड़ा होता है, है ना। आप लोग कहीं पर जनरल फॉर्मूला देखोगे एल्डिहाइड का तो ये नजर आएगा। अब आप लोग बोलेंगे सर इस आर का मतलब क्या है? इस आर का मतलब है दोस्तों कुछ कार्बन जुड़ा होना। अब वो एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, दस भी हो सकते हैं। तो जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एक कार्बन जुड़ा हुआ है, तो एक कार्बन यहां पर हो गया। अब ये सी एच ओ में क्या कैसे होता है आप लोगों का, देखो यहां पर कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होता है और इधर एक हाइड्रोजन जुड़ा होता है। तो क्या आप लोगों को एल्डिहाइड में कार्बोनिल ग्रुप दिख रहा है क्या? सर इसमें तो यानी पाया जा रहा है। कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है आप लोगों का? सी ओ ओ एच। देखो कहां गया कार्बोक्सिलिक एसिड, ये रहा सी ओ ओ एच। तो क्या यहां पर आप लोगों को कार्बोनिल ग्रुप देखने को मिल रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है। तो यहां पर भी आप लोगों का पाया जाता है। कीटोन में क्या होता है, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होते हैं। यहां इस कार्बन से कुछ कार्बन जुड़े होते हैं, इस कार्बन से कुछ कार्बन जुड़े होते हैं, तो यानी यहां पर भी आप लोगों को कार्बोनिल ग्रुप दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। दोस्तों इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है? C two H five O H. इसका जब स्ट्रक्चर देखोगे कैसा होता है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है।
आप मुझे एक छोटी सी बात बताइए कि क्या यहां पर आप लोगों को कार्बोनिल ग्रुप दिख रहा है? आप लोग बोलेंगे जी सर दिख रहा है, देखो यहां पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में देखो एक बॉन्ड है। तो एक बॉन्ड नहीं चाहिए, क्या होना चाहिए? डबल बॉन्ड होना चाहिए, तब जाके आप लोग इसको कार्बोनिल ग्रुप बोलेंगे। समझ गए बात को? तो तब जाके आप लोग इसको कार्बोनिल ग्रुप बोलेंगे। यहां पर आप लोगों का क्या है, सिंगल बॉन्ड है, तो कुल मिला के आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी में नहीं मिलेगा। ठीक है सर, आप मेरी सुन नहीं रहे हो, मैं ऐसे करूंगी लप्पे, मुझे बताओ बताओ बेटा क्या बोलना चाह रहे हो आप, बताइए। नहीं दोस्तों अभी मेरी कोई बुक नहीं है, सिंपली मेरा कोर्स है, science magnet ऐप पे जाके कर सकते हो। मात्र मात्र छह सौ निन्यानवे रुपये में बहुत बेहतरीन कंटेंट आप लोगों को मिल जाएगा। अभी मेरी कोई बुक नहीं है क्योंकि मेरा ये मानना है कि यार जब तक प्रोडक्ट बढ़िया उसको लॉन्च करने की जरूरत मतलब वो नहीं है। मैं चाहता तो कुछ भी इतना कंटेंट पड़ा है, कुछ भी लपेट के आपको बोलता लो मेरी बुक आ गई दो सौ में तीन सौ में, फिर क्या मतलब उसका यार, है ना। तो सिंपल सी चीज़ है जिसमें मैं अपना बेस्ट इन क्लास नहीं रख सकता कोई प्रोडक्ट, तो उसको लॉन्च करने का कोई मतलब नहीं है। जैसे आपको पता है जो मैंने कोर्स भी लॉन्च किया है, आप लोग आके देख लिए होंगे क्या शानदार एनिमेशन सारी कुछ, वो बेस्ट इन क्लास है, उस Railway Group D वाले मिल ही नहीं सकता आपको कहीं पर। तो सेम चीज़ है, बुक भी मैं तब लॉन्च करूंगा जब मेरे को लगेगा कि यार मेरा प्रोडक्ट बेस्ट इन क्लास बन गया, मतलब आपको उससे बेटर मिल ही नहीं सकता हो, तभी लॉन्च करूंगा, उससे पहले कोई मतलब नहीं है। वरना भाई जो मार्केट में ऑलरेडी बुक है उससे पाँच सात गुना बढ़िया कंटेंट तो अपने पास में ऑलरेडी है, मैं आपको पढ़ा भी चुका हूँ। बट स्काई इज द लिमिट होती है ना, तो अपन को यार वो नीचे वाला गेम थोड़ी खेलना है यार, एक क्वालिटी देनी है, अफोर्डेबल प्राइस पे देना है, सब कुछ देना है। तो जब वो प्रोडक्ट तैयार होगा तब आपको बता दिया जाएगा। जब तक सारे रिसोर्सेज है ही मेरे द्वारा अवेलेबल, जिसके माध्यम से आप लोग तैयारी को बेहतर कर सकते हो। चलिए आंसर बताइए इसका। आप लोगों से बोला जा रहा है मानव हृदय में शुद्ध रक्त पाया जाता है। देखिए यहां पर प्योर ब्लड आप लोग किसे बोलेंगे? यहां पर प्योर ब्लड का बोलने का मतलब यह है वह, वह ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड की बात कर रहा है, ऑक्सीजन युक्त ब्लड की बात कर रहा है। और आप लोग इंप्योर ब्लड किसे बोलेंगे इस वाले केस में जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम है, जिसे आप लोग डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी ऑक्सीजन रहित रक्त भी आप लोग बोलते हैं। क्लियर है क्या? अब आप लोग मुझे एक छोटी सी बात बताइए, जैसे ये हमारा हार्ट है, हमारे हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, आप लोगों को पता है। जैसे ये मेरा हार्ट है तो ये लेफ्ट वाला पार्ट हो गया, ये राइट वाला पार्ट हो गया। तो जो लेफ्ट वाला पार्ट होता है ना, इसमें कौन सा ब्लड होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है। जबकि जो राइट वाला पार्ट होता है इसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, यानी वह ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है। अब देखो एक छोटी सी बात समझो, ऊपर वाले जो दो पार्ट है ना, इसको बोलते हैं ऑरिकल या आलिंद। तो ये आपका लेफ्ट ऑरिकल यानी बाया आलिंद, ये आप लोगों का राइट ऑरिकल यानी दाया आलिंद। नीचे वाले को बोलते हैं वेंट्रिकल निलय, तो ये लेफ्ट वेंट्रिकल बाया निलय, ये आप लोगों का राइट वेंट्रिकल यानी दाया निलय। तो पहले तो मुझे बताइए मानव हृदय में शुद्ध रक्त कहां पर पाया जाता है? क्या राइट ऑरिकल यानी दाया आलिंद और राइट वेंट्रिकल दाया निलय में पाया जाता है क्या? नहीं पाया जाता। तो यार देखो इसने राइट वेंट्रिकल कर रखा है, इसको हटाओ सबसे पहले। इसने राइट वेंट्रिकल कर रखा है, इसको सबसे पहले हटाओ।
ठीक है, तो दो ऑप्शन को मैंने सबसे पहले हटा दिया। कहां पर पाया जा रहा है? क्या लेफ्ट वेंट्रिकल में पाया जा रहा है? बिल्कुल पाया जा रहा है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल के अलावा और कहां पर पाया जा रहा है? देखिए ध्यान से समझिए दोस्तों, इस लेफ्ट वेंट्रिकल यानी बाएं निलय से एक मोटी सा पाइप निकलता है जिसे आप लोग बोलते हैं ओरोटा यानी महाधमनी। तो लेफ्ट वेंट्रिकल में जब संकुचन होगा, इसमें जब कॉन्ट्रैक्शन होगा, तो ये जो प्योर ब्लड होता है वो आपका ओरोटा महाधमनी में जाता है। तो आपको कहां पर मिलेगा? एक तो लेफ्ट वेंट्रिकल में मिलेगा, एक ओरोटा महाधमनी में मिलेगा। Correct answer option number A हो जाएगा। समझ गए बात को? चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए, निम्नलिखित जानवरों में से या जंतु में से तीन जोड़ी पैर वाले को चुनिए। देखिए आप लोगों को पता है जितने भी एनिमल्स होते हैं उनको आप उनकी विशेषताओं के आधार पर अलग-अलग फाइलम यानी अलग-अलग संघ में रखते हैं। तो ऐसे एनिमल्स जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं उसको आप लोग कौन से संघ में रखते हैं? ऑर्थोपोडा संघ में रखते हैं। समझ में आ गई बात को? ठीक है। अब मेरे प्यारे दोस्तों ऑर्थोपोडा संघ में जितने भी एनिमल्स आते हैं उनको भी आप लोग अलग-अलग क्लास यानी अलग-अलग वर्गों में रखते हो। ऐसे आप लोगों के ऑर्थोपोड्स जिनमें तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं, जिनमें तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं, थ्री पेयर ऑफ लेग्स पाए जाते हैं, उसको कौन से क्लास में रखते हो? उसको इंसेक्ट यानी कीट वर्ग में आप लोग रखते हो। अब आप लोग ध्यान रखिएगा, स्पाइडर मकड़ी में चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं यानी टोटल आठ पैर होते हैं, तो उसको इंसेक्ट बोलोगे क्या? नहीं। जबकि क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि आप लोगों को तीन जोड़ी पैर वाला चुनना है यानी आपको इंसेक्ट चुनना है, तो ये इंसेक्ट नहीं है। स्कॉर्पियन बिच्छू में भी चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं यानी ये भी आप लोगों का इंसेक्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर ए हट गया, ऑप्शन नंबर बी हट गया, अब ये सी होगा, डी होगा। इधर देखो दोस्तों, बात करें हम लोग माइट की, तो इसमें भी चार जोड़ी पैर जा रहा है। देखो एक इधर, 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 यानी ये भी आपका एक इंसेक्ट नहीं है, तो मैंने माइट को भी हटा दिया। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी, बग की। तो देखिए बग की बात करें, आ, देखो देखो माइट का तो मैंने बताया ना कि माइट के पास में एट लेग होती है। अब बग के पास में बात करें, एक जोड़ी, दूसरी जोड़ी और तीसरी जोड़ी, ये है आप लोगों का बग। तो कहने का मतलब क्या है, ये आप लोगों का एक इंसेक्ट हो जाएगा, इसमें तीन जोड़ी पैर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी। अभी बग कंप्यूटर वाला नहीं समझिए दोस्तों, ये एक एनिमल है ना। एनिमल आप लोग किसको बोलते हैं? ऐसे जीव जिनमें यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाती है, जो बहुकोशिकीय होते हैं, जो प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते। समझ गए बात को? चलिए बहुत बढ़िया। अब दोस्तों ये जो बग होते हैं ना, ये आप लोगों को कहां पर मिलेंगे? बहुत सारे एनिमल्स होते हैं, उनके बॉडी पे आप लोगों की ग्रो कर जाते हैं ये। चलिए बताइए इसका आंसर।
बताइए। आप लोगों से यह पूछा जा रहा है सबसे पहले खोजा गया अमीनो एसिड कौन सा था। अब सर ये अमीनो एसिड क्या होता है, इस बात को आप लोग समझिए। दोस्तों जो प्रोटीन होता है ना, क्या आप लोग जानते हैं वह पॉलीमर है, बहुलक है। बहुलक किसको बोलेंगे? जो बहुत छोटी छोटी चीजों से मिलके बना होता है, ठीक है। तो ये कितनी छोटी छोटी जो चीजें होती है इनको क्या बोलते हैं? अमाइनो एसिड यानी अमीनो अम्ल। तो 20 अमाइनो एसिड जो होते हैं ना वो मिलके किसका निर्माण करते हैं? प्रोटीन का निर्माण करते हैं। ये जो अमाइनो एसिड होते हैं इनको आप लोग दो पार्ट में यानी दो वर्गों में क्लासिफाई कर सकते हैं। एक होता है आप लोगों का एसेंशियल अमीनो एसिड, एक होता है आप लोगों का नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड। दोस्तों एसेंशियल अमीनो एसिड आप लोग किसको बोलते हैं? जिनका निर्माण हमारी बॉडी में नहीं हो सकता, इनको आप लोगों को फूड के माध्यम से ही लेना पड़ेगा। नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड कौन से होते हैं? ऐसे अमाइनो एसिड या ऐसे अमीनो एसिड जिनका निर्माण हमारी बॉडी में हो जाता है। तो बात करते हैं सबसे पहला अमाइनो एसिड कौन सा खोजा गया था दोस्तों? एस्परजाइन खोजा गया था। देखो the first amino acid was discovered in 1806 in France and was isolated from asparagus, it was named asparagine. ठीक है, तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखिए छोटी सी बात आप लोग समझिए, अगर आप लोगों से पूछा जाए एस्पराजाइन एक किस प्रकार का अमाइनो एसिड है, एसेंशियल है या नॉन एसेंशियल है, तो ये आपका नॉन एसेंशियल है क्योंकि ये आप लोगों की बॉडी में बन जाता है, आप लोगों को फूड के माध्यम से लेने की जरूरत नहीं है। समझ गए बात को? ठीक है, आ जाओ। आप लोगों से क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से क्लोरीन परमाणु का औसत परमाणु द्रव्यमान आप लोगों को बताना है। जैसे आप लोगों को एक सोडियम का परमाणु लोगे तो आपको पता है वो थोड़ा सा हल्का होगा, अगर आप लोग एक ब्रोमीन का परमाणु लोगे तो थोड़ा भारी होगा, आप लोग थोड़ा सा और, अ, ऑस्मियम का परमाणु लोगे तो और भारी होगा। तो बेसिकली आप लोगों को बताना है क्लोरीन का एक परमाणु लोगे तो उसका द्रव्यमान कितना होगा, एक किलो का होगा, पांच ग्राम का होगा, दस ग्राम का होगा, कितने का होगा, तो आप लोगों को बताना। चार ऑप्शन दिए मैं, बताओ, बताइए। देखो यार, देखो आप लोगों को मैं बता दूं क्लोरीन के दो आइसोटोप्स यानी दो समस्थानिक पाए जाते हैं। समस्थानिक क्या है? क्लोरीन आपका दो फॉर्म में पाया जाता है। एक तो देखो ये आप लोगों का हो जाएगा seventeen C L thirty five और एक seventeen C L thirty seven. ऊपर जो संख्या लिखी होती है उसको द्रव्यमान संख्या बोलते हैं। अगर आप लोग उस द्रव्यमान संख्या के आगे 37 के आगे अगर आप लोग ए एम यू लगा दोगे तो वो क्या बन जाएगा, एटॉमिक मास बन जाएगा, परमाणु द्रव्यमान बन जाएगा। यानी इस वाले आइसोटोप का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, सैंतीस ए एम यू। इस वाले का कितना होता है, पैंतीस ए एम यू होता है। समझ में आ गए क्या?
अब आप लोगों को सबसे ज्यादा मात्रा में कौन सा मिलता है, ये मिलता है। ये कितना मिलता है, मतलब लगभग जितना भी क्लोरीन के एटम मिलेंगे आपको 75% चांसेस है ये वाले मिले और 25% है आप लोगों के ये वाले मिले। तो आप लोगों को एवरेज एटॉमिक मास निकालना है, तो ये जो 35 AMU वाला है ये तो कितना पाया जा रहा है 75%, तो इसको मैंने 0.75 से मल्टीप्लाई कर दिया। और जबकि जो आपका 37 AMU वाला है वो कितना पाया जा रहा है केवल 25%, तो इसको 0.25 से मल्टीप्लाई कर दिया। तो जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे तो आप लोगों का आंसर कितना हो जाएगा 35.5। तो मैं आप लोगों से बोलूंगा आप लोग सिंपल सीधा डाटा याद रखिए, है ना। आप लोग एग्जाम में कैलकुलेशन करने नहीं मत बैठ जाना कि यार ऐसे करके ऐसे निकालूंगा, सिंपल सी बात याद रखो। और AMU जो होता है इसके फुल फॉर्म होती है एटॉमिक मास यूनिट, यानी परमाणु द्रव्यमान इकाई। एक AMU में कितने किलोग्राम होते हैं, 1.67 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। अब आप लोग बोलोगे कि सर यार ये तो देखा हुआ लग रहा है, बिल्कुल यार ये आप लोगों का क्या है, प्रोटॉन का द्रव्यमान है। तो प्रोटॉन के द्रव्यमान को ही हम लोग AMU बोलते हैं और इसको शॉर्ट में आप लोग इस यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ठीक है, चलिए आंसर बताइए इसका। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। आप लोग मुझे बताइए निम्नलिखित में से किस रत्न में बेरिलियम धातु पाई जाती है। तो ये आप लोगों का इस बार का एनटीपीसी सीबीटी 1 का क्वेश्चन है, बताइए। तो आप लोगों को पता है जेम स्टोन आपने सुना होगा, है ना, बहुत सारे लोग पहनते भी है अंगूठी में, है ना, कि भाई हीरा का पन्ना का पता नहीं क्या क्या पहनते हैं वो। चलो सबकी अपनी अपनी सोच है। बताइए तो निम्नलिखित में से किस रत्न में बेरिलियम धातु पाई जाती है। आप लोगों के पास में चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चलिए हम लोग चारों पे नजर डालते हैं। सबसे पहले हम लोग नजर डालते हैं आप लोगों के एमराल्ड पे, ठीक है, जो कि कौन से वाले ऑप्शन में दिया हुआ है, ये ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, पन्ने में। देखो अगर आप लोग एमराल्ड का जब फॉर्मूला देखोगे इसका, तो देखो क्या इसमें आप लोगों का बेरिलियम मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, तो करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए दोस्तों सैफायर यानी नीलम पे नजर डालते हैं। ये रहा सैफायर नीलम, तो इसके फॉर्मूले में क्या आप लोगों को बेरिलियम दिख रहा है, नहीं दिख रहा। दोस्तों ऑप्शन नंबर सी रूबी, तो रूबी के फॉर्मूले में क्या आप लोगों को बेरिलियम दिख रहा है, नहीं दिख रहा। और कौन सा था आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए में टोपाज था, तो टोपाज के फॉर्मूले में क्या बेरिलियम दिख रहा है, नहीं दिख रहा। तो बेरिलियम आप लोगों को कहां पर मिलेगा, एमरल्ड यानी पन्ने में आप लोगों को मिलेगा। क्लियर है, बहुत बढ़िया। और यार दोस्तों सेशन को लाइक करते हुए चले, से कैसे बैठे रहते हो, ठीक है, चलो बताइए। और दोस्तों आप लोगों के जो भी पेपर होते हैं ना, आप लोग जब पेपर देकर आओ तो आप लोग उसमें Science के जो क्वेश्चन है, चाहे आपका स्टेट पीएससी का कोई सा भी हो, इस नंबर पे आप लोग व्हाट्सएप कर दे seven three seven four zero one nine four three seven पे, ठीक है, जिससे एक प्रॉपर एनालिसिस मैं करवा सकूं। वैसे तो सारे आप लोग भेज देते हो, आपको बोलने की जरूरत नहीं पड़ती है, बट फिर भी आप लोगों के अपकमिंग जो भी पेपर हो कोई भी देकर आए आप लोग इस पे भेज दीजिए, जिससे मैं आप लोगों को प्रॉपर एनालिसिस करा दूं, मैं बता दूं कि यार ये आंसर सही है, ये गलत है, तो आप लोग एक बार अपना चेक भी कर सको कि हाँ यार आप जो करके आए वो सही है या गलत है। चलिए बताइए, सर एक क्वेश्चन आया था सी हॉर्स क्या है? दोस्तों ये आप लोगों की एक मछली है, ठीक है, मछली एक फिश है एक, पढ़ाया तो था मैंने आप लोगों को। डैश तत्व में दो कक्षाएं होती है जो कि पूरी तरीके से भरी होती है, तो आपको बताना है इनमें से किसमें कोशों की संख्या दो है और वो पूरी तरीके से भरी हुई है। देखो समझो मेरी बात को, तो क्वेश्चन आप लोगों का सबसे पहले बात करते हैं हीलियम। हीलियम का परमाणु क्रमांक कितना है? हाइड्रोजन का एक होता है, हीलियम का दो होता है। तो हीलियम का परमाणु क्रमांक कितना है? दो, यानी हीलियम में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? दो है। तो किसी भी एटम में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कहां पर चक्कर लगाता है? न्यूक्लियस के चारों ओर जो कक्षा होती है उसी में चक्कर लगाता है। तो पहली कक्षा में कितने चक्कर लगाएंगे? दो लगाएंगे। आर्गन का परमाणु क्रमांक अट्ठारह यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या अट्ठारह, पहली कक्षा में दो, दूसरे में आठ, बचे आठ वो अगली कक्षा में। क्रिप्टॉन की बात करें, देखो इसको एक शॉर्टकट में आप लोगों को और बता देता हूं, वैसे आप लोगों को पता ही है, किसी भी पीरियोडिक टेबल में पहले आवर्त में जो तत्व आते हैं उनमें एक कक्षा होती है, दूसरे आवर्त में जो तत्व आते हैं उनमें दो कक्षाएं होती है, तीसरे आवर्त में जो तत्व आते हैं उनमें तीन कक्षाएं होती है, चौथे आवर्त में जो तत्व आते हैं उनमें चार कक्षाएं होती है। तो यहां पर हीलियम, यहां पर नियॉन, यहां पर आर्गन, यहां पर क्रिप्टॉन। तो क्रिप्टॉन में कितनी कक्षाएं होगी दोस्तों? चार होगी। नियॉन कितने में आ रहा है सर? दूसरी कक्षा में आ रहा है, तो यानी इसमें कितनी कक्षाएं, अरे इसमें तो एक कक्षा होगी ना, हाँ इसमें एक कक्षा होगी, इसमें टोटल कक्षाएं तीन होगी, इसमें कक्षाएं चार होगी, नियॉन में कितनी होगी? दो कक्षा होगी। तो दो कक्षा वाला एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। और आपको पता है नियॉन एक इनर्ट गैस है क्योंकि इसकी कक्षाएं पूरी तरीके से भरी हुई है। सर टी शर्ट का क्या हुआ? बिल्कुल बहुत अच्छा क्वेश्चन आप लोगों ने पूछा है। तो टी शर्ट का सारा काम हो चुका है, तो आज हो गया सोमवार, एक काम करते हैं या तो कल या परसों डिस्क्लोज कर देते हैं कि मतलब पूरा एक वीडियो बनाया मैंने, जितने भी बच्चों ने वीडियो भेजा था सारे वीडियो ऐड करें, कमेंट करें, सारे मैसेज करें, क्योंकि आपने सभी इतने प्यार से, इतने आप लोगों ने प्यारे प्यारे मैसेज भेजे, इतने वीडियोस भेजे जो मेरे लिए काफ़ी प्रेरणा का स्रोत थे, तो वो सारे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। मतलब वीडियो पूरा बन चुका है, तो आज या कल में मैं आप लोगों को वो कर दूंगा, उसको उसमें थोड़ा सा चेंज करवाना है एडिटिंग में ना। चलिए आंसर आप लोग बताइए इसका। सर कल का जो वेस्ट बंगाल का पेपर हुआ था है ना, हाँ तो वो भी भेज दीजिएगा आप, ठीक है। आप लोगों से बोला जा रहा है एक सफेद ठोस, दोस्तों ये इस बार के आईसीएआर का जो पेपर हुआ था उसका एक क्वेश्चन है। एक सफेद ठोस, एक सॉलिड है जो कि कौन से कलर का है? व्हाइट कलर का है। आप लोग क्या कर रहे हो, इसको गर्म कर रहे हो। आप लोगों को बोला जा रहा है इसको गर्म करने पर एक गैस निकलती है, यानी अभी इस मेरे को पता है इस ए के बारे में मुझे कुछ भी जानकारी नहीं है, बस मुझे एक जानकारी यह मिली है कि अगर मैं इसको गलत करूंगा, मतलब सॉरी इसको जब मैं गर्म करूंगा तो इससे आप लोगों को कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलेगी। चलिए बहुत अच्छी बात है सर। जो चूने के पानी को दुधिया कर देती है, दोस्तों चूने के पानी का मतलब क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ऐसी कौन सी गैस है जो अगर मैं चूने के पानी में मिलाऊं तो इसको दूधिया कर देती है। कौन सी गैस है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ना। अच्छा, एक गैस निकलती है जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है, तो वो गैस कौन सी निकल रही है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है, मैंने पहले लिख दिया, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कई बार आपने सुना होगा चूने के पानी में कौन सी गैस डालने पर वो दूधिया रंग की हो जाती है, मतलब वो पूरा का पूरा विलयन दूधिया रंग का हो जाता है, चूना का पानी दूधिया हो जाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलाने के कारण। यानी ए कोई ऐसी चीज है जिसको गर्म करोगे तो उससे कौन सी गैस निकालोगे, निकलेगी कार्बन डाइऑक्साइड। अब दोस्तों इस एक को गर्म करने पर एक तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल गई और साथ में जो अवशेष बचा, साथ में मुझे नहीं पता क्या बना, तो गर्म होने पर तो वो पीले रंग का होता है, लेकिन जब आप लोग उसको ठंडा करोगे, जब वो ठंडा होगा ना तो पीले से कौन से रंग का हो जाएगा, सफेद रंग का हो जाएगा। तो आप लोगों को बताना है बेसिकली ए क्या था। अच्छा क्वेश्चन है ना, अच्छा क्वेश्चन है ना, तो आपको यह बताना है ए क्या है, बताओ। सर क्लास छुट्टी कर दो, करेंगे बिल्कुल भैया, पहले पढ़ाई तो करो, सब करेंगे, ठीक है। और आज चार बजे एनटीपीसी के क्वेश्चन करवाऊंगा, आप लोग ध्यान रखिएगा इस चीज को। चलिए देखो, सिंपल सी बात समझो, ये देखो जिंक कार्बोनेट को जब आप लोग गर्म करते हो तो इससे zinc oxide plus carbon dioxide आपको मिलता है। तो जब ये गर्म होता है ना, गर्म जब ये आप लोगों का हॉट होता है ना, तब तो इसका कलर येलो होता है। अगर आप लोग इस कुछ समय बाद रखो, रखोगे, जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसका कलर व्हाइट हो जाएगा। तो ये सारी की सारी चीज किसकी ओर इशारा कर रही है कि जो वो ए था वो आपका क्या था, जिंक कार्बोनेट था। Correct answer option number A हो जाएगा। चलिए बताइए, चलिए बताइए, लकड़ी से प्राप्त पायरोलिग्नियस एसिड जो होता है ना, उसमें क्या आप लोगों को मिलेगा, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ये चार आप लोगों को ऑप्शन दिए मैं, जल्दी से मुझे बताइए क्या आप लोगों को मिलेगा। देखो पहले हम लोग बात करते हैं, ये पायरोलिग्नियस एसिड जो होता है ना, इसको और किस नाम से जानते हैं दोस्तों, इसको वुड विनेगर के नाम से भी जानते हैं और इसको वुड एसिड के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि आप लोगों को वुड में मिलेगा। अगर बात करी जाए कि सर ये जो पायरोलिग्नियस एसिड है या जो वुड विनेगर है, इसका मेन मतलब इसमें मेन कौन कौन सी चीज है, तो दोस्तों इसमें आप लोगों का 10% क्या है, acetic acid, acetone and methanol है, तो 10% आप लोगों का मिल जाएगा एसिटिक एसिड। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी। साथ में कुछ मात्रा आप लोगों को एसीटोन और मेथेनॉल के मिलेगी, लेकिन जो मेजर अमाउंट होता है वो आप लोगों का एसिटिक एसिड का होता है, जिसका फॉर्मूला होता है C H three C O O H. ठीक है दोस्तों, चलिए इसका आंसर आप लोग बताइए।
बताइए। आप लोगों से बोला जा रहा है जब छियानवे हजार कूलम्ब आवेश को दस सॉरी आवेश को 50 वोल्ट के विभवांतर के माध्यम से एक घंटे में स्थानांतरित किया जाता है तो जो ऊष्मा उत्पादित हो रही है वो कितनी हो रही है। देखिए आप लोगों को मैंने कई बार बताया कि कोई भी एक वायर है, मान लीजिए अगर इस वायर में कुछ करंट फ्लो हो रही है, मान लीजिए आई करंट फ्लो हो रही है, मान लेते हैं टी समय के लिए फ्लो हो रही है, है ना, मान लेते हैं इस वायर का रेजिस्टेंस आर है, तो अगर आप लोगों को ये सारा डाटा दिया हुआ है तो आप लोग इजीली निकाल सकते हो कि किसी भी वायर में करंट फ्लो करने पर कितनी हीट डेवलप होती है, और इस हीट डेवलप का जो फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, I square into R into T, जहां पर आई क्या है, कितनी करंट फ्लो हो रही है, आर क्या है, आर क्या है बताइए, इस तार का विभवांतर कितना है, टी क्या है, कितने समय के लिए फ्लो हो रही है। अब यार समझ नहीं आ रहा इसको कैसे सॉल्व करूं, क्योंकि आर का मान तो दिया हुआ ही नहीं है। लेकिन आप लोग एक चीज जानते हो, V बराबर होता है आपका I इंटू आर, तो R को क्या मैं V बट्टे I लिख दूं क्या? बिल्कुल सर लिख दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैंने आ जाइए इधर लिख देता हूं आई स्क्वायर और R की जगह लिख दिया मैंने V बट्टे I इंटू टी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो इस I से ये एक I कैंसिल हो जाएगा, तो आपका जो हीट डेवलप हो रही है उसका एक नया फॉर्मूला आ गया V into I into T. अब आप लोग बोलेंगे सर V विभवांतर का तो मान दिया हुआ है 50 वोल्ट, लेकिन सर करंट का मान तो दिया हुआ ही नहीं है। करंट क्या होता है? Rate of flow of charge, आवेश के प्रवाह की दर। तो मुझे बताइए कितना आवेश फ्लो कर रहा है? छियानवे हजार फ्लो कर रहा है, छियानवे हजार कितने समय में फ्लो कर रहा है, कितने टाइम में? आ, एक घंटे में। एक घंटे में मिनट कितने होते हैं? 60 मिनट। एक मिनट में सेकंड कितने होते हैं? 60। तो टोटल एक घंटे में जो सेकंड हो जाएंगे, अच्छा इसको देखो टाइम में लिख दो केवल केवल, और ये टोटल टाइम, तो ये इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा छियानवे हजार इंटू पचास, तो नाइन्टी सिक्स इंटू फाइव, और टोटल जीरो कितने हैं? एक दो तीन चार, तो टोटल चार जीरो हो जाएंगे। अब इसको सॉल्व कैसे करें? तो अगर ये 100 होता तो 100 इंटू पाँच होते 500, लेकिन 100 में 4 कम है तो यानी पाँच, पाँच में टोटल कितने कम होंगे? 20 कम होंगे। तो 500 में से 20 कम करोगे तो कितना बचेगा? 480 बचेगा। तो ये तो 480 हो गया और 4 जीरो लगा दो, 1 2 3 4, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? 4 8 1 2 3 4 5। ठीक है यार, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। समझ गए बात को, क्लियर है? चलिए तो कुछ आप लोगों को होमवर्क दे रहा हूं, ये आप लोगों का होमवर्क नंबर 1 है और ये है आप लोगों का होमवर्क नंबर 2, इसको आप लोग ट्राई करिएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना रखते हैं।
आज के लिए इतना रखते हैं हम लोग, बाकी की बात करेंगे हम लोग शाम को चार बजे, शाम को चार बजे। और दोस्तों मैं एक छोटी सी चीज बता दूं, आप लोगों के लिए बेहतरीन Science का कोर्स चल रहा है। जुलाई में आप लोगों के पेपर हो जाएंगे, आप लोग अभी से पढ़ना स्टार्ट करो। आप लोग सोचो कि सर एग्जाम की डेट आएगी तब मैं ज्वाइन करूंगा, तब कुछ भी नहीं होगा। बेहतर से बेहतर प्राइस मैंने आप लोगों के लिए रखी है। मैं चाहता सौ रुपये भी रख सकता, लेकिन अंदर कचरा नहीं है। मेरे को कचरा थोड़ी दे रहा हूं मैं कि यार ये अंदर आके देखो कितनी शानदार एनिमेटेड क्लास है। हर एक स्लाइड बनाने में टीम के द्वारा आधा आधा घंटा लग रहा है एक स्लाइड बनाने में। आप समझो, आप पिछली जो मैंने क्लास ली थी, कौन सी ली थी, वो ली थी आ, मैंने आप लोगों को वहां पर एयर प्रेशर वाटर प्रेशर भी समझाया। तो देखो कितनी मेहनत लगा के वो स्लाइड बनाई थी। आप देखो हर एक चीज डेप्थ में मेरे को मजा आ जाएगा। 25 में से 25 टारगेट है, सिंपल सी बात है। तो आप लोग जब ऐप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर कोर्स आएगा, यहाँ पर ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से आप लोग बाय नाउ कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखिए। तो एक बजे मिलेंगे अपनी पेड क्लास में और शाम को चार बजे मिलेंगे यूट्यूब पर, जहां पर मैं एनटीपीसी सीबीटी वन के आप लोगों को क्वेश्चन करवाऊंगा। Thank you so much. Video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.